क्लास थर्ड स्टूडेंट तुड़े आइविल एक्स्प्लेंग चेप्टर नमबर एट लिंकन की दाढ़ी प्रसूत पार्ट अबराहम लिंकन की जीवनी से संबंदित है लिंकन की लोगप्रिता का एक कारण यह भी था कि वे आम जंता से जुड़े नेता थे यह पार्ट हमें संदेश देता है कि चाहे हम कितने ही बड़े क्यों न बन जाएं हमें मानवी मुल्यों को नहीं चोड़ना चाहिए तथा सुझाओ देने वाले की कदर हमेशा करना चाहिए क्योंकि यही गुण हमें महान बनाते हैं अम्रीका की लोग अब्राहम लिंकन को अपने पसंदीता निता के रूप में बहुत चाहते थे, लोगों की घरों में उनकी तस्वीरे टंगी रहती थी, अब्राहम लिंकन एक दुबले पत्रे चहरे की पर आकर्शक व्यक्तितों के धनी व्यक्तित है, और उनके चहरे पर दा के वेस्ट फिल्ड में रहती थी, उस बच्ची का नाम था ग्रेस ब्रिडल, उसने लिंकन को एक पत्र लिखकर अपना सुझाओ दिया, उसने लिखा कि दाड़ी बढ़ा लेने पर आप अधिक आकर्शक लगने लगेंगे, और अधिक से अधिक लोग आपको वोट देंगे इस प्रकार आप अमेरिका के राष्ट पती बन जाएंगे, इसके कुछ दिनों बाद अबराहम लिंकन ग्रेस ब्रिडल के शहर वेस्ट फिल्ड में रुके, भाशन देनी के बाद वे ग्रेस ब्रिडल से मिले और उन्होंने कहा कि तुम्हारे कहने पर मैंने दाड़ी को कायद उनकी प्रसिद्धी का यही एक बहुत बड़ा कारण था, कि उन्होंने ग्रेस बिडल नाम की छोटी सी बच्ची की सलहा मानकर अपनी महनता का परीचे दिया, ग्रेस बिडल भी साहसी और होशियार लड़की थी, वह अपने इरादों की पक्की थी, उसने लिंकन को लिक कर, सुझाओ देने का द्रण इश्य किया और उसे पूरा भी कर दिखाया, तो स्टूडिंट्स, रीड चैप्टर नमबर एड लिंकन की दाढ़ी